टीम इंडिया पर बोझ बना बैठा है ये खिलाड़ी, बाहर करने से भी कांपते हैं कोच और कप्तान। पिछले नौ मैचों में मारे हैं सिर्फ 110 रन, बाहर किया तो फैंस भी मचाते हैं बवाल। तो क्या है खबर की पूरी जानकारी, हम किस खिलाड़ी की बात कर रहे हैं, कौन है वो खिलाड़ी जिसके बाहर करने पर फैंस गुस्सा हो जाते हैं और अंदर लाने पर टीम का नुकसान हो जाता है, सब कुछ बताएंगे इस वीडियो में। अगर आप भी हैं भारतीय टीम के फैन और चाहते हैं कि भारतीय टीम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीत जाए तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, भारतीय टीम इस समय अफगानिस्तान का टूर खत्म कर चुकी है, लेकिन टीम इंडिया ने अफगानिस्तान टूर से कई अच्छी और बुरी बातें देखी। उसमें अच्छी बात यह थी कि टीम इंडिया को रिंकू सिंह मिले, उसके अलावा टीम इंडिया ने यशस्वी जायसवाल का परचम देखा। लेकिन दोस्तों, टीम इंडिया में कई ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि टीम इंडिया में इस समय लगातार जगह तो बना रहे हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अपने फैन फॉलोइंग के दम पर, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस बिल्कुल जीरो है। और कई बार टीम इंडिया और बीसीसीआई कई खिलाड़ियों के फैन फॉलोइंग की वजह से भी झुक जाती है और टीम में उस खिलाड़ी को जगह दे देती है, जबकि उस खिलाड़ी की टीम में जगह बनती नहीं है। और ऐसा ही खिलाड़ी है जो इन दिनों टीम इंडिया में बोझ बना बैठा है, लेकिन उसकी फैन फॉलोइंग इतनी है कि जब खिलाड़ी या जब कप्तान टॉस जीतने के बाद उस खिलाड़ी का नाम लेते हैं तो ऑटोमेटिक शोर मच जाता है। दरअसल हम जिस खिलाड़ी की बात कर रहे हैं उनका नाम है Sanju Samson. Sanju Samson ने हाल के दिनों में टीम इंडिया को बहुत ही बुरी तरीके से निराश किया है, क्योंकि हाल ही में खेली गई अफगानिस्तान सीरीज में Sanju Samson ने कुछ कमाल की पारियां नहीं खेली। उनसे काफी उम्मीदें भी थी, लेकिन Sanju Samson जिनको लगातार टीम इंडिया मौका दे रही है, उसके बावजूद भी वो यहां पर फ्लॉप होते जा रहे हैं। चाहे वो सुपर ओवर का मैच हो, चाहे वो मैच हो पूरे मैच का, हर मैच में यहां पर वो जीरो पर ही आउट हुए हैं। हाल ही में दोस्तों जब Sanju Samson का नाम तीसरे टी ट्वेंटी मैच के लिए Rohit Sharma ने लिया तो फैंस बिल्कुल पागल से हो गए थे। Sanju Samson का नाम आते ही फैंस चिल्लाने लगे और एक स्टेडियम जो शांत पड़ा हुआ था, टॉस जीतने के बाद टीम इंडिया के Sanju Samson के नाम लेने के बाद वो अपने आप चिल्लाने लगता है। लेकिन इतनी फैन फॉलोइंग होने के बावजूद भी जब Sanju Samson टीम इंडिया में खेलते हैं तो यहां पर दोस्तों टी ट्वेंटी मैच में पहली ही गेंद पर वो आउट हो जाते हैं। फिर उनको सुपर ओवर में भी मौका मिलता है और वहां भी वो पवेलियन चले जाते हैं। अब ऐसे में टीम इंडिया इनको करे तो करेगा, बाहर करेगी तो फैंस गुस्सा हो जाएंगे और अंदर लाने पर उनका ये हाल है। बात करें संजू की तो भारतीय टीम के लिए उन्होंने अभी तक बाईस इनिंग्स में बल्लेबाजी की है, जहां पर अगर आप उनका एवरेज देखोगे तो आप खुद रंग रह जाओगे, क्योंकि उनका केवल और केवल अठारह का एवरेज है। अठारह का एवरेज टी ट्वेंटी में एक ऐसे बल्लेबाज का जो कि काफी कमाल की बल्लेबाजी करने के लिए जाना जाता है, क्योंकि जब वही आईपीएल खेलते हैं या ओडीआई खेलते हैं तो काफी अच्छा खेल दिखाते हैं। ओडीआई में उनका छप्पन का एवरेज है, लेकिन जब ओडीआई में भी हाल ही में भारतीय टीम ने उनको पिक किया था वो बुरी तरीके से टीम इंडिया को निराश कर रहे थे। अब ऐसे में दोस्तों टीम इंडिया एक बड़े प्रॉब्लम में फंस चुकी है कि Sanju Samson को खिलाना है या फिर ड्रॉप करना है। ड्रॉप करेंगे तो फैंस गुस्सा हो जाएंगे और खिलाएंगे तो इतना ज्यादा खराब प्रदर्शन करेंगे कि आप लोग खुद देखकर चौंक जाओगे। इस वजह से जब Sanju Samson को लेकर बात होती है तो बीसीसीआई अक्सर अपने आप को बचाती है कि क्या करें, बयान भी दे देंगे तो भी लोग गुस्सा ही हो जाएंगे। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या Sanju Samson को टीम इंडिया में जगह मिलनी चाहिए या फिर नहीं? comment करके अपनी राय जरूर दीजिएगा और अगर आपको भी लगता है मिलनी चाहिए जल्दी बता दीजिए। बाकी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।